दोस्तो आज की इस वीडियो में एक और टेस्टनेट का एरडॉप में आपके लिए लेकर आया हूँ बिल्कुल फिरी में आपको इसको जॉइन करना है छोटे से सिंपल से स्टेप्स हैं A to Z में आपको एक्स्प्लैन करने वाला हूँ बस आपको एक ही काम करना है कि वीडियो को पूरा देखना है पूरे प्रोसेस को अच्छे तरीके से समझना है और इसको जॉइन करना है तो चली दोस्तो स्टार्ट कर लेते हैं Gama Swap का जो टेस्टनेट है वो आपको यहाँपर जॉइन करना है तो सबसे पहला step क्या है कि इनका जो Twitter है, वो आपको यहां पर follow कर लेना है, और इनका जो Discord है, यहां पर इनको join कर लेना है, इनके Discord को join करने के बाद, अपने आपको verify करने के बाद, यहां पर Test net guide आपको दिखाई देगा, इसके उपर आपको click करना है, यहां पर आपको सारी की सारी details मिल जाएंगी कि इनका जो network है उसको अपने wallet में कैसे add करना है कैसे यहाँ पर आपको faucet लेना है इनके platform को कैसे use करना है और कैसे feedback देना है network के add करने की जो details हैं वो आपको वीडियो की description में मिल जाएंगी telegram के उपर में share कर लूँगा यहाँ पर मैं आपको steps बताना चाता हूँ कि आपको करना क्या है तो आपका जो wallet है वो आपको यहाँ पर open करके रखना है जिस wallet से testnet के air drop आप join करते हैं वही wallet आपको यहाँ पर use करना है account में आपको चले जाना है यहाँ पर आपको settings के उपर click करना है इस type का एक page आपके सामने open हो जाएगा यहाँ पर network का option आपको दिखाई देगा इसके उपर आपको click करना है अब क्यूंकि यह जो network है मैंने already add करके रखा है तो सारी की सारी details आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है आपको क्या करना है add a network के उपर click करना है जो details आपको वीडियो की description में मिलेंगी telegram पे भी मैं share करूंगा वो details आपको यहाँ पर put करनी है और यहाँ पर save के उपर click कर देना है by the way यह जो details है इनके test net guide के अंदर आपको मिल जाएंगे इनकी जो RPC है वो भी यहाँ पर available है इनकी जो chain ID है वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं तो यह network आपको अपने wallet में add कर लेना है उपर यहाँ पर option है network change करने का अगर by default कोई दूसरा network यहाँ पर selected हो तो आप उसको change करके gamma swap test net के उपर ले आएं network को add करने के बाद दुबारा से आपको इनके discord के उपर आ जाना है क्यूंकि आपको यहीं से faucet मिलेगा यहाँ पर एक option है test tours करके इसके उपर आपको click करना है आपका जो wallet address है वो आपको यहाँ से copy कर लेना है और यह जो testers वाला section है यहाँ पर इसको paste करना है और उसके बाद enterprise कर देना है थोड़ा सा time यहाँ पर लग सकता है लेकिन आपको faucet मिल जाएगा ethereum जो है आपके wallet में आ जाएगा test net का जो ethereum है 0.25 ethereum करके भेजेंगे मैंने जो है एक बार यहाँ पर wallet address put किया थोड़ी देर तक wait किया faucet नहीं मिला तो मैंने दुबारा से wallet address put कर दिया test net के उपर है आपका एक रुपए भी खर्च नहीं होगा यहाँ पर आपको experiments करने हैं यहाँ पर कौन-कौन सी features हैं जो कि आप try out कर सकते हैं किस तरीके से आप इसको use कर सकते हैं तो वो मैं आपको यहाँ पर करके दिखाऊंगा लेकिन सबसे पहली चीज जो कि आपको note करनी है आप यहाँ पर देखें 5 pairs हैं page number 1 pair page number 2 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी 2 pairs हैं तो total यहाँ पर 7 pairs हैं हर pair के उपर आपको यहाँ पर काम करना है liquidity देनी है liquidity borrow करनी है withdraw करना है deposit करना है repay करना है यह सारी चीजें आपको हर pair के साथ करनी है एक pair यहाँ पर मैं choose कर लेत ताके जब आप दूसरे pairs के उपर काम करें, transactions करें, liquidity provide करें, liquidity borrow करें, तो किसी हिसाब से आपको कोई problem ना हो, लेकिन इस platform को use करने से पहले मुझे जो है faucet भी चाहिए होगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपका wallet आपको दिखाई दे रहा है, इसके उपर आपको click कर देना है, अब यहाँ पर आपको nine tokens दिखाई देंगे, तो आपको क्या करना है, एक एक करके इनका जो faucet है, वो यहाँ से request कर लेना है, जो पहला token है, बैट करके, यहाँ पर request के उपर में click कर देता हूँ, एक छोटी सी transaction आपके wallet में चली जाएगी, तो आपको यहाँ पर क् क्लिक करना है, यहाँ पर high के उपर आपको क्लिक कर देना है, उसके बाद save कर लेना है, थोड़ा सा scroll down करना है, और यहाँ से इसको confirm कर लेना है, इस platform के उपर जो भी transactions आप करेंगे, चाहे आप token का faucet लें, चाहे आप platform को use करें, तो यह जो step मैंने आपको भी करके दिखाया ह जाके fees को high के उपर रखा, यह काम आपको करना है, क्यूंकि अगर आप यहसा नहीं करेंगे, तो transaction को complete ओने में बहुत ज़्यादा time लगेगा, और यहाँ पर तो हमें बहुत सारी transactions करनी है, ठीक है दोस्तो, तो यह चीज़े आपको समझ में आ गई, उसके बाद में क्या provide liquidity आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, इसके उपर आपको click करना है, यहाँ पर आपको liquidity provide करनी है, लेकिन एक चीज़ का खयाल करिएगा, कि आप यहाँ पर जो values put करेंगे, points में put करिएगा, 0.2, 0.3, 0.4 इस तरीके से करिएगा, क्यूंकि आपके पास यहाँ पर limited tokens हैं, और आपको हर pair में liquidity provide करनी है, बहुत सारी transactions करनी है, अगर आप faucet लेंगे, तो 30 मिनट बाद आपको यहाँ पर दुबारा faucet मिलता है, तो जो tokens आपके पास हैं, उनको सही तरीके से calculate करके use करिएगा, जैसे के USDC है, अब इसकी जो liquidity है, Ethereum के साथ भी मुझे देनी है, दूसरे token के साथ भी इसकी liquidity provide करनी है, तो मुझे सारे tokens एक जगा पर खर्च नहीं करने है, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, 0.4 जो है put कर देता हूँ, 0.4 यहाँ पर मैंने put किया, तो नीचे जो Ethereum है, वो इसने खुद बखुद calculate कर लिया, उसके बाद approve transaction के उपर मुझे को click करना है यह transaction यहाँ पर नहीं हुई, क्योंकि मैं इसको पहले कर चुका हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर confirm के उपर में click कर देता हूँ, transaction जो है wallet में आ गई है, यहाँ पर edit के उपर मुझे को click करना है, high के उपर click करना है, save के उपर click करना है, थोड़ा सा scroll down करना है और confirm कर देना है, तो LP के उपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपके जो LP tokens हैं उनको आप deposit कर सकते हैं लेकिन यह फिलहाल के लिए काम नहीं कर रहा testnet के उपर है हो सकता है कि कोई bug हो यहाँ फिर कुछ टाइम बाद यह जो है set हो जाए तो आप एक दो दिन बाद दुबारा आके इस feature को भी try out कर सकते हैं फिलहाल के लिए हम जो है back चले जाते हैं दुबारा से market के उपर में क्लिक कर देता हूं दुबारा से मेरा जो pair है USDC और wrapped Ethereum का इसके उपर में क्लिक कर देता हूं same page आपके पास यहाँ पर open होगा इस पार यह जो borrow liquidity आपको दिखाई दे रहा है इसके उपर आपको click कर देना है अब यहाँ पर आपको liquidity borrow करनी है बिल्कुल सेम तरीके से आपको काम करना है points में values put करनी है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो है values put की है और मेरा जो margin है 216% के around है जितना ज़्यादा margin होगा उतना better है तो यहाँ पर दुबारा से मैं इसको approve कर लेता हूँ यह transaction में पहले कर चुका हूँ टारेक्टली यह confirm के उपर चला जाएगा confirm के उपर मैं क्लिक कर देता हूँ यह जो transaction है इसको यहाँ से मैं confirm कर लेता हूँ तो भाई transaction यहाँ पर confirm हो चुकी है liquidity हम यहाँ से borrow कर चुके हैं अब यहाँ पर दो मजीद options है पहला option है rebalance का इसके उपर मैं क्लिक कर देता हूँ यहाँ से आपने जो liquidity borrow की है उसको rebalance कर सकते हैं यह जो ratio है इसको आप कम ज़दा कर सकते हैं वो अपने हिसाब से आप adjust कर सकते हैं मुझे यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ transactions करनी है मैं इसको confirm कर देता हूँ इसकी explanation के उपर मैं अभी नहीं जा रहा क्योंकि उसका कोई point यहाँ पर नहीं बनता तो यह जो transaction है इसको यहाँ से मैं confirm कर देता हूँ उसके इलावा आपके पास यहाँ पर एक और तीसरा option है repay का तो यह जो repay लिखा हुआ है इसके उपर मैं क्लिक कर देता हूँ आपने जो liquidity borrow की है उसका 25% आप यहाँ पर आज repay कर सकते हैं 25% कल आके आप यहाँ पर repay कर लिजिएगा कोई भी test net आप यहाँ पर use करते हैं तो शुरू के जो 2-3 दिन होते हैं आप यहाँ पर हर रोज कुछ नो कुछ transactions करते हैं तो थोड़ा सा अभी के अभी मैं आपको repay कर के दिखा रहा हूँ थोड़ा सा कल आके आप यहाँ पर repay कर सकते हैं इस से पहले भी मैं इसको try out कर चुका हूँ यह सारा कुछ आपको कर के दिखा रहा हूँ ताके आपको किसी इसाब से कोई problem ना आए तो यही features हैं जो के फिलहाल के लिए आप यहाँ पर try out कर सकते हैं तुबारा से markets के अंदर में चला जाता हूँ जो मैंने आपको एक pair में करके दिखाया यही काम आपको सभी pairs के अंदर try out करना है ताके आप यहाँ पर sure हो जाएं कि भाई किसी को airdrop मिले ना मिले मुझे तो airdrop ज़रूर मिलेगा क्यूंके मैंने इनके सारे के सारे जो task हैं वो complete किये हैं एक final काम जो के आपको यहाँ पर करना है तो यह जो balances आपको दिखाई दे रहा है इसके उपर आपको click करना है तो यहाँ पर आपके सामने इस type का एक page open हो जाएगा जो जो काम आपने यहाँ पर करके रखे होंगे वो सारी चीजें आपको यहाँ पर दिखाई देंगी मैंने सभी pairs के अंदर यह task complete करके रखें तो इसलिए यहाँ पर सभी pairs show हो रहे हैं आपको क्या करना है यह जो pairs हैं इनके उपर click करना है सारे के सारे pairs जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं सब के उपर आपको click करना है ताके आपने जो भी यहाँ पर liquidity provide करके रखी है सारी की सारी जो details हैं वो यहाँ पर सामने आ जाएं उसके बाद आपको जो है इसका screenshot लेना है जिसमें यह सारी चीज बिलकुल सही तरीके से दिखाई दे आपका जो wallet address है वो भी सही तरीके से दिखाई देना चाहिए मैं आपको यह करके दिखा देता हूँ यहाँ पर search के अंदर में चला जाता हूँ और यह जो snipping tools है इसके उपर में click कर देता हूँ यहाँ पर new के उपर में click कर देता हूँ और यह जो website है मैं तो यह भी make sure कर रहा हूँ कि इसकी जो URL है वो भी इसमें आना चाहिए मेरा wallet address आना चाहिए सारी की सारी details आनी चाहिए इन case अगर आप URL को भी यहाँ पर add कर रहे हैं तो इस चीज़ का ख्याल करिएगा कि आपने VPN यूज नहीं किया वो होना चाहिए अगर VPN है तो वो off होना चाहिए यह कुछ precautions हैं जो कि आपको यहाँ पर कर लेना है अब आपको यहाँ पर एक final काम करना है दोबारा से इनके Discord के उपर चला जाना है थोड़ा से यहाँ पर scroll down करना है product feedback के उपर आपको click करना है और आप यहाँ पर देखें जैसे यह लोग feedback दे रहे हैं जो काम इनोंने करके रखा है उसका screenshot भी share कर रहे हैं इनका जो wallet address है वो भी share कर रहे हैं website को use करते वकत आपका जो experience है वो भी आप यहाँ पर share कर सकते हैं अगर आपको कोई problem आई है तो वो भी share कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन files मैंने upload की हैं और मेरा जो wallet address है उसको यहाँ पर मैं paste कर देता हूं उसके बाद यहाँ पर enter कर देता हूं इसी तरीके से आपको इनके testnet को use करना है future में जो इनकी updates होंगी जब यह beta के उपर launch करेंगे जब इनका token आएगा whatever कोई भी update होगी तो वो मैं आपके साथ share करूँगा इस से पहले भी बहुत से testnet में आपके लिए लेके आ चुका हूं शारडियम testnet इसके उपर वीडियो में बना चुका हूं आप इसको देखें इसको join करें sui testnet इसके उपर भी वीडियो available है इसको भी join करें zeta chain testnet इसको भी join करें अभी recently gamma x exchange के उपर मैंने वीडियो बनाई थी इसको भी join करें सारी की सारी जो वीडियो की links हैं description में मिल जाएंगी free के testnet है try करें हो सकता है कि इन में से कोई aptos की तरह perform कर जाए और अच्छा कासा हमको profit हो जाए ठीक है दोस्तो तो ये थी मेरी आज की वीडियो उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो काईट दी वीडियो को like करें अपने दोस्तों के साथ share करें मैं आपके लिए content लेके आता रहूँगा आपसे मैं fair मिलूँगा एक और वीडियो में एक और जबरदस टॉपिक के साथ